Welcome to English Educare Desk. English Educare Desk पे आपका स्वागत है। देखिए, इंग्लिश में एक शब्द है आपका valid, V A L I D, valid. तो Valid का क्या अर्थ और मतलब होता है, इसके Antonyms क्या आते हैं, मतलब Opposite वर्ड्स क्या आते हैं Valid के, उसके बारे में जानेंगे और एग्जाम्पल से समझेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं Valid का अर्थ, मतलब और Antonyms. देखिए, Valid, Valid का मतलब होता है क्या? Valid का मतलब होता है वैध, उचित, जायज, तर्कसंगत या तार्किक को हम बोलते हैं Valid. मतलब लॉजिकल, रीजनेबल, रैशनल या जस्टिफिएबल, मतलब Valid. इसके Opposite आते हैं, मतलब Antonyms है इनवैलिड, एक्सपायर्ड या रॉन्ग। इनवैलिड, एक्सपायर्ड या रॉन्ग। अब Examples से सेंटेंसेस में समझते हैं। सबसे पहला शब्द है आपका Valid. जैसे बोलेंगे this ticket is valid until August, मतलब यह टिकट अगस्त तक वैध है। तो Valid का मतलब वैध। दूसरा Examples है जो कि Antonyms है, अब देखते हैं सबको। जैसे बोलेंगे this ticket is invalid now, यह टिकट अब अवैध है। या this ticket has expired now, तब भी अवैध हो जाता है। या फिर this ticket is wrong now, तब भी अवैध हो जाता है। जो गलत है मतलब अवैध है। तो Valid के Antonyms क्या क्या हुए? रॉन्ग, एक्सपायर्ड या इनवैलिड। और भी इसके Antonyms आ सकते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो में आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye. Thanks for watching English Educare Desk.